Good morning students, this is Payal Katyal from Mount Litera Zee School Rohtak. So हम लोगों ने कल Basic Programming का कुछ पार्ट किया था और हम लोगों ने कल एक पॉइंट किया था कि फ़्लो चार्ट को, जो हम फ़्लो चार्ट पे अगर कोई प्रोग्राम बनाते हैं तो उसको अगर हम बेसिक 256 में करना चाहें तो हम किस तरह से करेंगे। तो हम लोगों का ये प्रोग्राम था और ये हम लोगों का आउटपुट आया था। तो I hope इससे पहले वाले जो प्रोग्राम हो आप लोगों ने उनका प्रैक्टिस किया होगा। तो ये वाला जो प्रोग्राम है थोड़ा सा न्यू है, तो I thought कि मैं आपको इसका प्रैक्टिस करा देती हूँ। आइए देखते हैं कि ये कैसे करना है। ये बेसिक 256 की मैंने स्क्रीन ओपन कर ली है, तो मैं यहाँ पे जाके न्यू फाइल क्रिएट करूँगी। मैं न्यू पे जाती हूँ। न्यू पे जाने के बाद मैंने मेंशन करना है सी एल जी एंटर। हमारा फ्लो चार्ट जो था, फ्लो चार्ट में हमारा सबसे पहला स्टेटमेंट था रीड स्टार्ट, स्टार्ट के बाद है read cost price C P and read selling price S P. तो मैं उसको करा रही हूँ इनपुट। इनपुट कराने के लिए हमने, मैंने पहले इनपुट किया, एंटर डाल, सॉरी इन्वर्टेड कॉमा किया। तो मैं यहाँ करूँगी what is the cost price, what is the cost price. I hope सबको विजिबल होगा, अदरवाइज वो आपकी बुक में अवेलेबल है। कॉस्ट प्राइस के बाद हम इन्वर्टेड कोमा को बंद कर देंगे, इन्वर्टेड कॉमास बंद कर देने के बाद हम लगाएँगे कोमा और कॉस्ट प्राइस को हम डिनोट करेंगे सीपी से, ठीक है। As it is same will do input कराएँगे हम इन्वर्टेड कॉमा शुरू, what is the selling price, ठीक है। सेम इन्वर्टेड कॉमास जो है हम बंद कर देंगे, then comma and then selling price को हम कन्वर्ट डिनोट कर देंगे एसपी से। उसके बाद हमारे पास में क्वेश्चन अराइज होता है कि हम लोगों ने क्या करना है कि when there is no profit और लॉस, अगर हमारे पास कोई प्रॉफिट या लॉस नहीं होता, मैं क्या करूँगी, hashtag when there is no profit और लॉस। जब आप देखेंगे अगर हम इसके साथ में हैशटैग लगा रहे हैं तो वो जो लाइन है एक तो वो ग्रीन कलर में हो जाएगी और दूसरा ये थोड़े से इटैलिक लेटर्स आ जाएँगे। तो यहाँ पे हम स्टेटमेंट्स लगाते हैं, जैसे हम उसमें लगाएँगे कि if S P is equal to C P, अगर एस पी सेलिंग प्राइस जो है वो कॉस्ट प्राइस के इक्वल होता है, then इसके साथ में भी आप then लिख सकते हो, थोड़ा सा स्पेस देके then, तो क्या होगा, तो क्या होगा, प्रिंट होगा। क्या प्रिंट होगा हमारा, इन्वर्टेड कॉमा शुरू, there is no loss no profit no loss, there is ऐसे there is neither neither profit nor loss, या there is no loss no profit, जो भी लिखना है लिख सकते हो आप। There is neither profit nor loss, ये हो जाएगा हम लोगों का। ठीक है, ये हमारी एक स्टेटमेंट हो गई। इसके बाद में आ, आ, हम क्या कर देंगे, हमने यहाँ पे जो इफ़ की स्टेटमेंट को शुरू किया है, जब हमने लिखा है if S P is equal to C P, तो हम इसको एंड कर देंगे। एंड if, if को हमने क्या कर देना है, एंड को, इफ़ की स्टेटमेंट को हमने क्या कर देना है, एंड कर देना है। ठीक है, ये हमारी फर्स्ट स्टेटमेंट हो गई। उसके बाद हमारी सेकंड स्टेटमेंट होती है कि व्हेन या प्रॉफिट कैलकुलेट करने के लिए, व्हेन ना लिख करके आप ये भी लिख सकते हो to calculate, to calculate profit. Profit calculate करने के लिए हम क्या करेंगे, प्रॉफिट करने के लिए क्या करेंगे कि जो हमारा एसपी है, यानी कि अगर हमारा सेलिंग प्राइस जो है, सेलिंग प्राइस जो है हम लोगों का ज़्यादा होता है कॉस्ट प्राइस से, तो उस टाइम पे हम क्या करेंगे, आ, हम यहाँ स्टेटमेंट लगाते हैं if selling price SP is greater than CP, अगर हमारा एसपी यानी कि सेलिंग प्राइस जो है वो सीपी से ज़्यादा होता है, then तो क्या होगा, स्पेस दे करके थोड़ा सा then, then profit, तो हमारे को क्या हो जाएगा, प्रॉफिट होएगा। प्रॉफिट कैसे होएगा, profit is equal to SP minus CP. जैसे हमने फ्लो चार्ट में करना है वैसे ही करना है। ये देखो टू कैलकुलेट प्रॉफिट, हमने फर्स्ट वाला जो कर दिया, उसके बाद आया टू कैलकुलेट प्रॉफिट, अगर हमारे को प्रॉफिट होता है तो, तो क्या हमने स्टेटमेंट लगाई है, if statement, if selling price is greater than CP, अगर हमारा सेलिंग प्राइस जो है वो कॉस्ट प्राइस से ज़्यादा होता है तो क्या होता है, हमारे को क्या आएगा, प्रॉफिट। अब प्रॉफिट कैसे होएगा, जब सेलिंग प्राइस कॉस्ट प्राइस में से माइनस हो जाएगा तो, तो हमारे, हमारे पास क्या आ जाएगा, प्रॉफिट आ जाएगा। तो उसके बाद हम क्या करा देंगे, प्रिंट। प्रिंट क्या करवाएंगे हम, प्रिंट हम ये करवाएंगे इन्वर्टेड कॉमा में the transaction, क्या लिखेंगे हम, the, the transaction has resulted in profit of rupees, या फिर आप ऐसे लिखोगे कि the result, the profit will come in rupees, फिर कॉमा लगा करके हम लोगों ने लिख देना है प्रॉफिट, क्योंकि हम लोगों को क्या होगा, प्रॉफिट। उसके बाद हम इफ की जो स्टेटमेंट है उसको क्लोज कर देंगे, एंड if. उसके बाद थर्ड स्टेट, स्टेटमेंट लगाएंगे, टू, uh, स्पेस देके to calculate loss. Loss calculate करने के लिए हम क्या करेंगे, टू कैलकुलेट लॉस हो गया, उसके बाद में हम यहाँ लगाते हैं लॉस कब होगा, हमने if statement लगाई, if SP is less than CP, अगर एसपी जो है वो हमारा सीपी से कम होता है तो क्या होगा, then हमारे को क्या होगा? लॉस होगा। हमारे को क्या होगा? लॉस। तो हम यहाँ पे लिख देंगे लॉस इज इक्वल टू, क्योंकि सीपी माइनस होगा एसपी में से, ठीक है, सीपी होगा माइनस एसपी में से, और प्रिंट हम लोग करा देंगे <clears throat> the transaction has resulted in loss of rupees, यानी कि loss of rupees, inverted comma बंद कर देंगे, कोमा आ जाएगा और हम लास्ट में लिख देंगे लॉस, ठीक है। और फिर उसके बाद में हम इसकी if statement को क्या कर देंगे, बंद कर देंगे, ठीक है। ये जैसे जैसे आप वो करोगे वैसे वैसे आपका ये जो डाटा है वो क्लियर होता जाएगा। अब आप इसको रन करोगे, जैसे ही मैं रन करती हूँ इसमें कुछ एरर आया है, complete error error in line fifteen। हम चेक करते हैं कि फिफ्टीन लाइन में क्या एरर है। फिफ्टींथ लाइन में ये एरर है कि मैंने लॉस के बाद में यहाँ पे इज इक्वल टू नहीं लगाया है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें को चीज़ों का हमें ध्यान रखना पड़ेगा, अदरवाइज़ वो एरर शो कर देगा हमें। देखिए यहाँ पे जब मैंने एरर क्लियर किया तो यहाँ पे हमारा पॉइंट आता है कि what is the cost price. Cost price है क्या हम लोगों की 89, मान लो 89 लिख दिया। What is the selling price, हम लोगों की सेलिंग प्राइस क्या है 100। तो हमें क्या है, the transaction has resulted in profit of rupees eleven, ठीक है, ये हो गया। अगर मान लो मुझे यहाँ पे लॉस निकालना है या इक्वल निकालना है तो मैं इन दोनों को आ, कर सकती हूँ। कैसे करेंगे हम, वापस से मैं इसको रन करती हूँ। द कॉस्ट प्राइस मान लो मेरी है 89 और the selling price is equal to 89, ठीक है। The result is neither profit और नो लॉस, हमारा जो रिजल्ट है ना तो प्रॉफिट है और ना ही लॉस है। अब मुझे लॉस दिखाना है तो मैं क्या करूँगी, कॉस्ट प्राइस है हम लोगों का 100 और हम लोगों का सेलिंग प्राइस जो है वो है 90, ठीक है। तो क्या है, the transaction the transaction has resulted in loss of rupees ten. अब यहाँ पे आप कुछ भी लिख सकते हो, लाइक आप ये लिख सकते हो the result will be in profit, the result will be in loss, जो भी आप मेंशन करना चाहो, जो भी आप लाइन मेंशन करना चाहते हो आप कर सकते हो, ठीक है। I hope इस टाइम पे अब सबको ये वाला पॉइंट जो है वो क्लियर हो चुका होगा। आगे चलते हैं इसको लेकर के। अब आगे हम लोगों का पॉइंट आता है, इसमें है comparison operator. In program we often need to compare two values to decide what to do. एक प्रोग्राम बनाने के लिए हमारे को दो वैल्यू की ज़रूरत होती है, ये डिसाइड करने के लिए हमें क्या काम कैसे करना है। A comparison operator, for example this these are the operator, works with two value and return true और false based on the result of the comparison. ये दोनों वैल्यूज जो हैं वो आपस में एक साथ काम करती हैं और जो वैल्यूज़ आती हैं वो वापसी आती हैं, या तो वो ट्रू ट्रू होती है या फिर फॉल्स होती है, क्योंकि उनके बीच में हमारा कंपैरिजन किया जाता है। आगे ज्योति कह रही है, Jyoti let us see if we can display an image in the graphic output area. I have draw image और प्रॉफिट और loss for profit and loss. अगर वो ये चाह रही है कि अगर मुझे ग्राफिक एरिया में कोई इमेज दिखानी है तो मैं कैसे करूँगी, उसको इमेज को ड्रॉ करना पड़ेगा या प्रॉफिट और लॉस दिखाना पड़ेगा। तो तेजस कह रहा है we can use the image load statement, हमें उस वहाँ पे इमेज लोड स्टेटमेंट का यूज़ करना पड़ेगा। We just have to provide the X and Y coordinates where we want the image display and the image file name. Let us also check how to display a caption. उसमें क्या करना पड़ेगा, आपको स्टेटमेंट देनी होगी इमेज लोड की, उसके बाद एक्स और वाई को कोऑर्डिनेट कराना पड़ेगा और उसको ताकि हमारी जो इमेज है वो डिस्प्ले करी जा सके। ये देखिए सिंटेक्स है image load X Y file name, image load X Y scale file name, image load X Y scale rotation file name. अब इन्होंने किस तरह से किया है, प्रोग्राम क्या है, C L G image load, ये क्योंकि हम लोगों को इमेज दिखानी है, 150 कोमा 150, ठीक है। इसके बाद में इन्होंने यहाँ पे क्या कर दिया, एक लिंक डाल दिया है कि यहाँ पे आप लोगों की ये वाली इमेज है, और 150 150 मतलब कि इसकी जो लेंथ और ब्रेथ कितनी होने वाली है, डेस्कटॉप और फिश डॉट पी एन जी, ठीक है। आइए देखते हैं कि ये पॉइंट किस तरह से करना है, ट्राई करके देखते हैं क्या करना है। सी एल जी हमने डाल दिया, सी एल जी डालने के बाद में हमारे पास में ऑप्शन आता है image load, I M G L O A D. Image load डालने के बाद में हमने उसका वो डालना है कि इसका लेंथ कितना है और इसका ब्रेथ कितना है, 150 कोमा 150 ये मैंने डाल दिया। इसके बाद में यहाँ पे हमारे को वो लिंक डालना है जहाँ पे हमारी कोई पिक्चर है। जैसे कि मान लो मेरे को ये पिक्चर जो है वो गूगल से लेनी है, ठीक है, तो मैं गूगल से उस पिक्चर को कॉपी कर लेती हूँ पहले। आगे हम लोगों का आता है एरे। एरे क्या होता है, ज्योति बोलती है I have a list of words, मेरे पास में कुछ लिस्ट वर्ड्स की लिस्ट है। I want to use this to write a quiz program. मैं इसको प्रोग्राम, uh, एक क्विज प्रोग्राम जब होगा तो मैं उसमें उसको यूज़ करना चाहती हूँ। Let us save these word and use them to prepare a quiz later at home. जब हम इसको इन वर्ड्स को सेव कर लेते हैं बाद में हम इसका इस्तेमाल करेंगे। Tejas, we can define a list called an array in basic 256 as follow dim adjective. This give us, this give our array the name adjective dollar. Since our list with contain string values, we have to add dollar at the end of the name, similar to string variable. We also have also spec we have also specified the Number of string the list will contain in the bracket. वो ये कह रहे हैं कि अगर आपको कोई लिस्ट बनानी है तो उस नाम के साथ, उस पर्टिकुलर एडजेक्टिव के साथ आपको डॉलर का एक साइन लगाना होगा। Jyoti, the computer then reserve five memory location for the array, what is the name given to each location. वो कह रहे हैं कि कंप्यूटर जो है सिर्फ पाँच नामों को ही रिजर्व करेगा मेमोरी के अंदर, तो ऐसे कौन से नाम जो है वो हमारे को देने हैं। The computer name the five memory location as adjective dollar zero one two three four. The number in the bracket is called an index. जो नंबर होते हैं जो ये ब्रैकेट में वन टू थ्री दे रखे हैं, zero one two three four, इनको हम बोलते हैं index. Tejas, this is similar to one column in spreadsheet. ये स्प्रेडशीट के अंदर एक कॉलम हो गया। Moz, yes. Note that the index start at zero instead of one. आपको ये याद रखना है कि जो इंडेक्स है वो हमारा जीरो से स्टार्ट होगा बजाय कि वन के। Each item of an array is called an element of array. हर एक आइटम को, एरे की हर एक आइटम को हम क्या बोलेंगे, elements of array. The dim statement assign an empty string to each element in array in the beginning. This is called the initializing the array. जो डिम स्टेटमेंट है वो स्टार्टिंग में, एरे की स्टार्टिंग में यूज़ की जाएगी, जिसको हम बोलेंगे initializing the array. What is initializing value of a for a numeric array? Moz कह रहा है each element of numeric array is initialize to zero. कोई भी अगर हम नंबर डाल रहे हैं तो उसकी वैल्यू जो है वो शुरू होगी, वो जीरो से शुरू होगी। ये देखिए हम लोगों का प्रोग्राम्स दे रखे हैं, डिम एडजेक्टिव डॉलर फाइव इन्होंने कर दिया, ये डाल, डाल दिया प्रोग्राम आउटपुट, अभी कुछ भी नहीं आया। आ, इसके बाद है Jyoti, let us now assign value to the element. अब हम असाइन वैल्यू असाइन करेंगे। Adjective dollar is equal to amazing, slippery, large, monthly, juicy. ये हमारा सारा जो है वो आ गया। Adjective one two three four, zero one two three, one two three four five, five डाल दिया। इन्होंने यहाँ पे क्या लिख दिया, एडजेक्टिव डॉलर फाइव, यानी कि हमने इसके अंदर फाइव वर्ड्स डालने हैं। तो adjective dollar is equal to inverted comma शुरू, और इन्होंने साइड सारे के सारे वर्ड्स डाल दिए, लेकिन वो सारे के सारे जो वर्ड्स हैं वो इन्वर्टेड कॉमा से शुरू होते हैं, फिर बंद होते हैं, फिर कॉमा, फिर इन्वर्टेड कॉमा से शुरू, फिर बंद, फिर कॉमा। ठीक है, तो तेजस कह रहा है let us retrieve the value and print them. अब इन वैल्यू को हम डाल लिखते हैं और फिर उनको प्रिंट करवाते हैं। तो यहाँ तक तो सेकंड लाइन तक तो हम लोगों का हो गया था। उसके बाद हमने क्या करवाना है, प्रिंट एडजेक्टिव। हमने क्या प्रिंट करवाना है, एडजेक्टिव को प्रिंट करवाना है, वो हमने इन्वर्टेड कॉमा में दे दिया। फिर आता है प्रिंट, प्रिंट कर लेंगे। For I is equal to zero to four, I is equal to zero to four, जो हमने अभी लास्ट पेज पे पढ़ा कि हम लोग एरे क्या करता है, हमारी वैल्यू को इनिशियलाइज्ड करता है। तो इनिशियलाइज जो वैल्यू है वो हमारी कहाँ से, किस नाम से शो किया जाएगा उसको, आई से, for I is equal to zero to four, ठीक है। फिर प्रिंट एडजेक्टिव डॉलर और आई, नेक्स्ट I, और ये हमारा जो है वो आउटपुट जो है वो शो हो जाएगा एरे की फॉर्म में। तो एरे क्या होता है कि जब हमने कोई पॉइंट को लाइन वाइज दिखाना होता है तो हम एरे का यूज़ करते हैं, जो पॉइंट को हमने लिस्ट वाइज दिखाना होता है तो हम उसमें एरे का यूज़ किया जाता है। और इसके अंदर यानी कि बेसिक 256 के अंदर टोटल फाइव एरेज का यूज़ किया जाता है, लेकिन वो स्टार्ट स्टार्टिंग उसकी जो होती है वो ज़ीरो से होती है। और जब भी अगर हमने कोई लिस्ट दिखानी है तो उसको हमने शो करना है एडजेक्टिव डॉलर से, ठीक है। और उसके अगर जितने भी हम लोगों ने एरे की लिस्ट दिखानी है, एरेज दिखाने हैं, लिस्ट दिखानी है, नंबर दिखाने हैं, उनको हमने शो करना है एक कॉल ब्रैकेट के अंदर, ठीक है। आगे हमारा नेक्स्ट आता है Tejas. We also want to convert the game. अगर हमारे को कोई गेम भी कन्वर्ट करनी है, guess my number into a program. In this game the computer choose a number, the user has to keep guessing number till the guess matches the number chosen by the computer. वो कह रहा है कि गेस माई नंबर कोई एक गेम है और मैं ये चाहता हूँ कि मैं इसका भी प्रोग्राम बनाऊँ। इसके अंदर क्या होता है, कंप्यूटर कोई भी एक नंबर चूज़ करे और जब तक वो चूज़ करता रहे जब तक उसका एक्चुअली गेस ठीक नहीं हो पाता। Is there a way to make the computer choose a random number? क्या इसमें कोई तरीका है कि कंप्यूटर जो है कोई भी रैंडम नंबर को चूज़ कर सकता है? मोज कहता है यस, हाँ है। Yes, check out the function section in the basic 256। जब हम उसमें एक फंक्शन सेक्शन को यूज़ करते हैं तो आ, आ, उसमें हम हम क्या कर सकते हैं, रैंडम नंबर कंप्यूटर जो है वो चूज़ कर सकता है। Yes, there is a function called rand, उसको बोलते हैं rand. It does exactly what we want, जो हम चाहते हैं वो ये यही है। Number is equal to rand multiply fifty, print number, number हमने प्रिंट करवा दिया। नंबर आगे है द, कैसे कर रखा है इन्होंने, एक्सप्लेन कर रहे हैं अभी ये। The function rand gives a decimal number between zero and one. जो रैंड हमारे को क्या दिखाता है, वो वाले फंक्शंस दिखाता है कि ज़ीरो और वन के अंदर जो भी डेसिमल नंबर आते हैं उनको वो विजिबल करता है। We want a whole number, हमारे को एक पूरा नंबर चाहिए होता है। If you want the user to guess a number from one to fifty, अगर आप ये चाहते हो कि यूज़र जो है वो एक से पचास तक नंबर जो है वो सिलेक्ट करे, मल्टीप्लाई करे और और जनरेट बाय रैंड, और वो जनरेट किया जाता है रैंड के through with the last number in your range, आपकी रेंज का लास्ट नंबर। जैसे मान लो आ, हमने वन टू फिफ्टी के बीच में से कोई चूज़ करना है तो हमारा लास्ट नंबर क्या है, फिफ्टी, विच फिर उसको कन्वर्ट कर दिया जाता है फंक्शंस के अंदर। तो ये एक एग्जाम्पल दे रखा है, x is equal to rand, let's assume nine point nine zero two is generated. हमने ये रिज्यूम करा कि पॉइंट नाइन जीरो टू जो है वो जनरेट किया गया है। X is equal to rand multiply fifty, Point nine zero two multiply by fifty और उसको हमारा डेसिमल में आ जाएगा। तो ये हमारा क्या आ जाएगा, एक फ़ंक्शन आ जाएगा कि हाँ कोई भी वो नंबर को चूज़ कर रहा है और उसको वो क्या कर रहा है, फ़ंक्शन जो है वो जनरेट कर रहा है, ठीक है। Right, when you multiply rand with the maximum of desired range you get the, जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो आपको एक्चुअली रेंज जो आपको मिलेगी वो आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो ये हम लोगों का जो चैप्टर है वो कवर अप हो चुका है। ऑलमोस्ट इसमें से आपके इंटरनल क्वेश्चंस जो हैं वो आ सकते हैं आपके एग्ज़ाम में। प्रोग्रामिंग जो है, प्रोग्रामिंग uh, ऐसा एज सच प्रॉपरली नहीं आएगी कि हाँ आपको प्रोग्रामिंग करके दिखानी है, लेकिन जो इसके अंदर प्रोग्रामिंग के अंदर जो इंटरनल क्वेश्चंस हैं कि जो भी uh, कि किस तरह से सी एल जी का मतलब क्या होता है कि या फिर फंक्शन किस तरह से किए जाते हैं, एरे में कितने एडजेक्टिव्स का यूज़ किया जाता है, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो कुछ प्रोग्राम आपको लिख करके दे दिए जाएँगे कि आपको इसको कंप्लीट करना है, तो इस तरह से आपके क्वेश्चन आ सकते हैं। तो प्लीज़ डू प्रैक्टिकली, इसका काम प्रैक्टिकली कीजिए। अगर आपको कोई क्वेरी होती है then you can call me. Thank you.